तो दोस्तों आज है डे वन डेली लॉकडाउन का और मैं जा रहा हूँ अपने ऑफिस तो रास्ते में देखते हैं कि इस लॉकडाउन का क्या असर है कितना लोग इसको फॉलो कर रहे हैं तो यह कलिए मेरे साथ और देखते हैं कि लॉकडाउन का कितना impact होगा है अब तक इतना खाली इस चोक को आज तक मैंने कभी नी देख यहां तक कि दो अक्टूबर को भी तना खाली नहीं होता पंद्राइगस को भी इतना खाली नहीं होता सकते पिछे अबुलेंस हारी है अबुलेंस को इतनी मशक्कत करने पड़ती थी निकलने के लिए लेकिन अब देखो विल्कुल खाली इससे कितना फायदा हुआ अबुलेंस को भी और यह चौक इतना भरा रहता था कि लोग यहां पर कूदते रहते थे अपनी वहिकल्स लेके और अब देखा विल्कुल खाल जी तो इस फाइब थर्टी पी एम इन दी इवनिंग ऑफिस हो गया खतम और हम निकल रहे हैं घर की तरह यह है रखाब कर दोरा जिसके पास मेरा ओफिस है अभी में ओफिस में वैट के न्यूस देख रहा था तो उसमें दिखा रहे थे कि जो 25 पसेंट चली है उसकी वेज पूरी तरह बंद कर दें मेरे साब से या लोगों को समझाए कि वो बसों में ट्रैवल ना करें हो गया रहा है कि उससे इतनी भीड हो जा रहे है बस इसमें कि उसको कोई फाइदा नहीं है कि या प्रेस ट्रस्ट आफ इंडिया कि यह आपका आर भी आई बंद पड़ा है और यहां समझा रहे हैं इंडिया केट की तरफ पूरा रास्ता आप देख सकते हो खाली पड़ा है हाला कि ओफिसेश खुले हुए क्यों कि गवर्मेंट ओफिसेशन नीटी आयोग कि यह रिजर्व बैंक की दूसरी साइड और यहां पे यूज़ी पार्किंग की लाइन लगी रहती है वे देख सकते हो स्यूंसिड़ ए干 लैंडिया carbon यूज़ी पूरी पार्किंग की लाइन इस तरह और इस तरह लगी रहती इस तरह चाड़ी बिकन इस lockdown की वजह से सारा खाली हो गैए कि यहां का चक्कर दिखा देता हूँ कृषी भुपन आज यूजिली फाँच बजे अगर आप यहां पर आओ तो यह पूरा भरा रहता है यहां पर इतना राष होता है गार्ड यह कस एक साथ निगलती कुई कि ओफिसेंस कतम हो रहा होता है यह है खृषी भवन और यहां पर इतना राश होता गाड़ियों का कि यह जाम लग जाता है और अब यह आप देखो पूरा खाली आप अराम से गाड़ी चलाओ यह रेल भावन यहां पर बिल्कुल खाली कि यह आम तोर पर गाड़ियों की भीड़ी भीड होती है आप है इसी ट्राफिक है हमेशा दिल्ली में कितना अच्छा हो जाएगा जहां आपको जाने में एक घंटा लगता है वहां आप 15-20 में पहुच जाओ गए हैं सारा ट्राफिक कि यह आप देख सकता है बस स्टैंड प कि यहां पर इतना रश रहता था लोगों का सभी गवर्मेंट ऑफिशिल बाहर आते थे चाय पीते थे बीड़ी पीते सिग्रेट जो भी है मतलब यहां पर इतना रश होता था कि कोई कहने की बात नहीं और सारी गाड़ियां गाड़ियां खड़ी रहती थी अब आप देख और यहां मियों यहां पुरा खाली अब लेते हैं । और चलते हैं में यह तरफ है यह निर्मान भवन हो गया और इसका अगला हो गया उद्योग भवन जो कि पूरी तरह से बंद है और यह उद्योग भवन यह भी खाली है बंद हो चुगा है यहां से अब निखलेंगे दिली के मोस्ट वीविएपी एरिये में नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक इका दुका गाड़ियां आपको नजर आएंगी सिर्फ लिमिटेड गाड़ियां लिमिटेड लोग यहां लोग पार्क वे बैठेए रहते हैं प्क निक के लिया आते हैं थिह नहीं पूरा खाली है यह सिर्फ छे गाड़िया यहां पर यहां पर देख सकते हो पूरा खाली आए वेहिकल खाली पड़े हैं कि फॉरे खाली है यहां पर यूजिली बड़ी आवाज आई लगी रहती है वही गल्स की लेकिन आज तो मैं देखके हरान हूं कि अंदर खाली पड़ा है यह रोड जा रही है कि नौट प्लेस की तरफ पहले जाएगी पार्लेमेंट स्ट्रीट पुलिस टेशन उसके आगे फिर सीधा सीधा यह तो नौट प्लेस मुझेगी अकाश भावन वाणी भावन है देखे खाली पड़ा है नीती आयो की बिल्डि और सरदार पटेल भावन भी आ गया यह पूरा खाली पड़ा यहां भी यहां भी हमेशा भीड लगी रहती थी वह यहां तो हमेशा को जान मिलेगा ही मिलेगा किसी ना किसी रीजन से यह दो कोई बंदा नहीं है आस-पास सिरफ वही लोग है जिनके अभी ऑफिस से छुट अब यहां से वहम लोग चलते हैं को नट प्लीस की तरफ फिर वहां से निकले हों घर की तरफ अएसे लग रहा है जैसे दो अक्टूबर है एक दम खाली रोड मजह ही आ जा रहा है चलाने में और जब हम सोचते की खाली रोड मिलें हम कितना तरस्ते हैं खाली रोड के करके हमें एक मौका देहीं दिया है कि हम यह खाली रोड भी देख लें यह देखें कॉनाट ब्लेस का हाल ओमाइगाड यह तो है लग रहा है भूत बंगला बिल्कुल खाली है बिल्कुल एमटी हो रख है कोई बंदा नहीं सारी शॉप्स बंदा है यहां पर मेडम तिसाउ सब बंद है यह देखिए पूरी कॉनाट प्लेस मार्किट बंद और अभी तक हम लोग टीवी में देखते थे या सोचल मीडिया में देखते थे कि वहान वेक्ट ऐसे गोस्ट सिटी बन गई है इटली गोस्ट सिटी बन गया है लेकिन इस वायरेस के विए से मेरे को तो सब्सक्राइब कर सकते हो यह दो पेट्रोल खाली पड़ा है यह भी हम घूम रहे हैं प्लेस के आउटर सरकल पर सारी शॉप्स बंद है कि यहां भी सारी शॉप्स बंद है वैसे देखा जाए इंपक्त बहुत तगड़ा पड़ा है कि परोना वायरेस का मारे इंडिया में समय कितनी जल्दी जल्दी बदलता है ना थोड़े दिन पहली हम वीडियो में देख रहे हैं अभी तो यह शुरुवात है और हम तो उप है इससे आगे ना बड़े और यह ना बड़े इसमें सब लोह का सपोर्ट चाहिए जिनकी मजबूरी है जैसे मैं हूं इनको आफिस आना पड़ रहा है उनका तो खेर कुछ नहीं कर सकते लेगिन जिनकी मजबूरी नहीं है मैं तो यह रिक्रेस करूंग कि जब तक आपको ज़रुत नहीं है आप मत निकलो बिल्कुल अवाइड करो निकलना घर से यह है को नोट प्लेस का ओटर सरकल है बिल्कुल खाली बड़ा है सारी जगहें खाली है सब बंद हैं यहां तक की के एसी बिर्यानी ब्लू सब बंद हैं कि यहां से हम लेते हैं इसको अंदर यहां यूजली पूरी पालीका की मार्केट लगी रहते हैं आप लोग कई बार आए हो गये एंपर इस जगहां पे फोन्हेट प्लेस जैसी जगह पूरी खाली तो इसका मतलब सीरेसली लोग इसको फॉलो कर रहे हैं यह लोग डाउन जो है काफी हद तक सक्सेस्फुल दिखाई दे रहा है पार्किंग देखिया पार्किंग में भी इने चुने लोग हैं वही लोग है जो अपने आफिस आये हैं और खाली घूमता हुआ या फालतु किसी काम से तो मेरको फेर कोई नहीं दिखा उतक कभी हमने यह नहीं समचा था कि हम इस दिन भी देखना पड़े गा फार्किंग खुली हुई है यह लगा जिसे फ्री पार्किंग कर रखी है को यह को वे इस पूरी तरह से बंद आप पूरे सेंट्रल पार्क चार्पर्ण में पार्किंग में लोग हैं पार्किंग में बाइक्स लगी है या आप देख सकते हो हर जगा चेकिंग लगी है हर थोड़ी दूर में पुलिस अले खड़े हैं अब यहां से चलते हैं अपने घर की तरह कि यह जगह कभी किसी ने सोचे नहीं था खाली हो इतनी तो लोग ही आपको पहली बार तो फुटपा देखने को मिल रहे हैं इका दुक्का लोग हैं पूरी रोड़ पे को रोना यह तुन्हें क्या कर दिया है यह सीपी का हनुमान मंदिर कि यहां पर अक्सार आपको भीड़ देखने को मिला करेगी यह भी खाली है तो अब हम लोग आ चुके बंगला साइब के बाहर बाहर मां आपको दिखाते हैं सारी दुकाने बंद हैं गिन्ने चुने लोग इका दुक्का लोग खड़े हैं लोग रोड़ पे ऐसे टेहल रह कोई जल्द बाजी नहीं है और यह दिखी है लोग अराम से रोड़ क्रॉस कर रहें कोई जल्द बाजी नहीं है इस इतने टाइम में मुझे पहली बार पता चला की रोड जो है वह एक्चल में नीचोडी है क्योंकि गाडियों की वैसे सब कवर रहता है यह दोस्तों राम मनोह लोया होस्पिटल जहां पर कोरोना पेशेंट्स का ट्रीट्मेंट किया जा रहा है दिली में यह आगी ताल कटोरा रोड यूजुली जब मैं ऑफिस से घर जाता हूं तो इस रोड पे जो जेबरो क्रोसिंग है यहां तक ट्रैफिक की ट्रैफिक रहता है अब उमीद नहीं कर सकते इस रोड को खाली होने के लिए पूरा ट्रैफिक से भरा रहता है तो आपको ट्रैफिक की ट्रैफिक मिलना है कि यहां भी वेरिगेटिंग लगा दी लोगों से पूस्ता चो रही है उनके चलान काटे जा रहे हैं बच नहीं सकते हैं आप यहीं मतलब यह तक का मैक्सिमुम ट्रैफिक है जो मैंने रोड पे देखा है कि जहां मुझे अपनी बाइक को ऐसे से करके निकालना वट रहा है वहना यूशली पूरा खाली दूर दूर तक आपको एक यह दो गाडियां दिख रही थी आप यह देखिए पूरा खाली हो गया दि इस टाइम आप 20-30 से उपर की स्वीट पर गाड़ी नहीं चला सकते और अभी मेरी गाड़ी चल लिया है सेवेंटी सब्सक्राइब कर दिया है मलता कभी सोचा ही नहीं था हम ने कि इस रोड़ पर 80 की स्वीट से गाड़ी चल जाएगी पूरी तरीके से लॉक्डाउन हो गया है यहां पर सभी शॉक्स को बंद कर दिया है तो यह था डे वन दिल्ली के लॉक्डाउन का और कल मिलेंगे डे ट जान रखें और घर से बाहर बिल्कुल न निकले अगर जरत हो तो ही निकले